स्थ्रोटल बोड़ी की बात किया जा तो इस साड में क्लीन है और इस साड में इतनी ज्यादा इसके अंदर डेस्ट भरी हुई है मैं आप लोगों को बता नहीं सकता है बहुत ज्यादा डेस्ट है कि अलो गाइज विल्कम बैक टू माई चैनल टेक्नोज बाइक व्लॉग मेरा नाम इमत्याद आज मेरे पास टीवेस की अपार्ची आर्टी आर वन सिस्टी बीए सिक्स बाइक है है और इस बाइक को प्राउब्लम कैसी हू रही है जैसे हम एकसिलेटर चोड़ते हैं बाइक बंद हो जाती है बाइक चलते चलते मिसिंग करती है सबके पहले में बाइक को चीछी जाती है आपने यह को दिखा यहצारिके जो आर्पीय मैं एक दर पे रूकी नहीं रहा है मिश्चाई कर रहा है भी जबालो बाइक बाइक बंद हो जाती है चलते चलते मेरों प्रॉब्लम लगी वह त्रोटिल बडी की लगिये तो इसकी थ्रोटल वय्डी मैं खोल जो कर लेते हैं एक बार हो सकता है यह प्रोपो पहले इस공ाइब कर लेते जिए एक मनें इसका सेज़ाँ और अब यहोडा लिए के फिर आप लोगों को दिखाते हैं इसकी बॉडी की हलत तो अभी इसकी पाइनली कंप्लीट बॉडी हमने फ्रोटल बॉडी बाहर निकाल ली यह रही थ्रोटल बॉडी इस साईड से तो आप लोगों को करेंगे इतना ज्यादा इसके अंदर डिखाते हूं जादा आप लोगों को दिखाते ओं जसने कित्वाइब की चेलेक इस प्रोब्लम में हैंड़ेट परसंट इसी कीπά सिको क्रीण करेंगे और फुटिन करैंगे ज是的 जा से इस साइड का तो बढ़िया है इस साइड में बहुत ज्यादा डश्ट है थोड़ा साइस्कूडर लेता हूं और इसमें मट्टी आप लोगों को निकाल के दिखाता हूं देखो चोड़ डश्ट इसमें जमा हुई है देखो यह तो कुछ बॉल्डज दिखने लगा कुछ इस परकार का होता है लेकिन पूरा मतलब डेस्ट लगने के वज़े से पूरा ब्लेयक हो गया है इसका सारे सेंसर खूलेंगे पूरी थ्रोट्टल बोडी होगी स्फिद्प बड़न टो चलो साब अरे सेंसर इसके खूलते हैं फ्रोट जो फ् काफिल औरने पूमें लूद्व आज चांप झीघ सपरण शक्राटर नॅल सब्सक्राट्सम में जाले हैं कि अज 550 चांप लेह हैं इसका कि वह न Whenever You क्या मवें निंदुन सब्वाहे सब्सक्राइध प्र Υासल की निधवर्ड में परण फनकता तूरा जाएं क्राइज के शाएं अहिस दिदिए जाएं सकने कि अधारेें के अधाव भीस प्रकी机 से देख आङे के लाग कर दूदा करונה कर दोंने आखें सान्रेक थे आभीस-ख्रीक्ति सेट्सनीरों इस नहीं कना हें, कपड़े से करना है तो कि इस पे जो और इंग होती है वह प्रोग्लम कर जाएगी अब चलो सारे सेंसर को बोड़ी में फिटिंग करते हैं और सबसे जो पहला काम है इसका इंजेक्टर और इंजेक्टर को क्लीन किया कपड़े से खुब अच्छे जए क्लीन कर लेना कपड़े से और इसमें होगे एक ओर इंग तो यह रही ओर इंग यह ओर रिंग को हमको यहां पर बैठाना है तो बैट गई ए थोड़ा सा और तबा लेते हैं अच्छे से बैठा लेना अवर इंग को उसके बाद यह रही इंजेक्टर को लगाते हैं यह कुछी इस तरीके से लगाना है हलके हाथ से अंदर के तरफ प्रेश करना ओरिंग में बैठाना है इंजिक्टर को कि आरां आ अरां से बैठाएंगे बैठ जाएगा जएग कर अभी भी नहीं बैठा बहुत प्यार से बढ़those को तो तोड़ गया तो फिर दिक्कत अभी मेरी बाथ को चौन UX अभी यह बैठ गया है यहां से पकड़ेंगे और इससे दबा देंगे अब बैठ गया है नहीं बैठा भी भी अब बैठा है इसका जो इसकुरू था वह इलंकी टाइप में इस्टार वाली इलंकी इसको लगा के टाइड कर देते हैं अब बैठाते हैं यह वाला जो सेंसर यह आटो चुक का कम करता है मतलब जाब बाइप को इसको बैठाते हैं अब इसको बैठाने का तरीका जो है बिल्कुल आसान सा है कुछ इस पिरकार से बैठाके और ये पट्टी इसके ऊपर लगेगी ये थोड़ा से बिल्कुल खाचा है बैठा लेना बैठ जागे ये बैठ गया अब इसका इसकुरू लगा के टाइट कर देते हैं बशलिअन से रैसलिट करना हुआ और यटोरई जाए खी कि यह नहीं अब लगाते हैं इसका थ्रॉट्टल पोजीशन सेनसर दो analyzing one तो यहां पे लगेगा! तो इस पर खाचा है !! वो चीज देखके बैठा लेना ए बैठा के दिखा बेता हूं अर इसको रखना किस साइड में वो भी देख parking है मैठा आते हैं यह बैट गया इसके दो scoror हों गया यहां पर लगेगा तो इसको कुछ इस तरकार से बैठाएंगे देखो यह बैठा देंगे आराम से बैठ जाएगा यह बैठ गया अब इसका भी जो इसको लगा के टाइट कर देते हैं सारे सेंसर लग गए अब इसको बाइक में लगाते हैं और बाइक को स्टाट करते हैं से बड़िया तरीके से क्लीन हुआ है अब इसका जो सेंस वह फ्रोटल बाडी लगाने से पहले जो मुझे यहां पर बहुत ज्यादा डश्ट दिखा यह देखो तो मैंने से यह देखो है ना इसके अंदर काफ करेंगे अभी ध्रोटल जो बोड़ी ता पूरा कंप्लीन हो चुका है सारे वयर लग स्टाट करना है एक और बागे को स्टार्ट करने के बाद च्रें करने के बाद कवर्जाबी का ऊन करना है उच्छिस तरीके से और पूरा अब इसके बाद युअ वापस सक yeah activities फिरसे ओन करेंगे मोटर एक बार चले, फिरसे बंद कर테ंगे, फिरसे ओफ करेंगे, ओन करेंगे, और मीचे के तरफ देखेंगे देके, जो हमने पाईप लगाई, इंजेक्टर वाला वह मम्मेन लीकिज तो नहीं है, वह मैं फूर बढ़ी है, लीकिज नहीं है, छेक कर लेत स्टार्ट करते हैं आर्पीम जो अभी दो पे धीरे धीरे क्या होगा यह देड़ पे आ जाएगा आपको चोगा भी लगा हुआ है अब पेट्रोल कम है बाइक में पेट्रोल कम है अब निसिंग तो नहीं कर रही है देखो आर्पीम आगा है देड़ पे फर्स क्लास बाइक स्टार्ट शेक इंजन लाइट नहीं जल रही है आर्पीम रुका हुआ है एक ही दर पे देड़ पे मैंने बोला तो यह रुख जाएगा देड़ पे रुख जाएगा पहले आर्पीम कम ज़्यादा हो रहा था कि पेट्रोल की वज़े से जो है बाइक बन पड़ रही है बाकि प्रॉब्लम नहीं है कोई भी कि मीबल फास्ट क्लास बाइक स्टार्ट हो रही है बिल्कुल बढ़िया कोई दिक्कत नहीं आर्पीम भी बिल्कुल एक दर पे यह जाए पहले यह कम ज्यादा हो रहा था कि मेरे पास आई थी बहुत ज्यादा कम बंद हो जायरी थी कि ए अभी मैं बाइक को चला रहा हूं कोई प्रोब्लम नहीं बाइक में एक जड़ा से मिसिंग नहीं कर रही बाइक और ना तो यह बंद पड़ रही बिल्कुल बढ़िया तरीके से बाइक चल रही है कोई मिसिंग की समस्या नहीं पहले क्या था बाइक कलस बाते ही बंद हो रही थी वो भी प्रोब्लम सॉल्फ हो गई मैंने चेक कर लिया है और मिसिंग तो कारी नहीं है मतलब जो जटके मारती थी वो चीज नहीं है इसमें एक जड़ा से बिल्कुल बढ़िया तरीके से अपना रेस भी काम कर रहा है बढ़िया बिल्कुल बेस्ट बाइक हो चुकी है तो बाइक का मैंने राउन मारा बाइक हो चुके कंपलेट सारा कुछ बिल्कुल बढ़िया तरीके से बाइक चल रही थी कोई प्रोब्लम बाइक में नहीं थी और जब थ्रोटल बॉड़ी मैंने खोला था तो आप लोगों ने देखा था बहुत जादा गंदी थी थ्रोट बोडी को क्लीन कराइक कब इसमें जो क्रोब्लम कि वो समझो पहले पैक मिसिंग कर रही थी वैए को स्टार्ट कर देदे बा sentiments के ले रही थी कुछ इस तरीके दोब्लम करती बाइक समद्ध रॉब्लम कर आए मंचों करवाओगे तो प्रोटल आपbas बाइक की प्रोब्लम हो और जटके की प्रोबलम है वह खसकी में उसी आप चला रहे हों चलाते चलाते अचानक जटका आया पटलंच भी समस्या ठीज ले नियों को में बिक में आंदों सॉल कर दिया है वह अगरत च्राक्षा्षिक जी से बड़ी क्लेस दबा वीडियो करना और जरूर कर लेक्राइब करना और मेरे चैनल पर नोखो टैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ना मिलت copy लेक्स के साथ झाल झाल